हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल मिस्टर Mobile में। तो गाइस आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि बहुत लोगों के मन में डाउट ये होता है कि Google Pay में Primary Account क्या होता है, और अगर कुछ लोगों के Google Pay में एक गूगल, Google Pay में दो बैंक अकाउंट ऐड होते हैं तो गाइस वो अगर जो पैसे सेंड करते हैं तो वो किस अकाउंट से जाएंगे, और अगर रिवॉर्ड अर्न किया Google Pay में तो वो किस अकाउंट में आएगा, ये इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो ये जो वीडियो है वो पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। और दोस्तों आपको भी अगर एक Google Pay में दो बैंक अकाउंट ऐड करना है तो उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना दी है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नहीं तो आप हमारे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो सिंपली सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बैंक अकाउंट का जो हम लोग को ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा बैंक अकाउंट है उसके नीचे डिफॉल्ट बैंक अकाउंट लिखा होता है। दोस्तों डिफॉल्ट बैंक अकाउंट ही हमारा Primary Bank Account होता है, लेकिन कुछ लोगों के डबल बैंक अकाउंट ऐड होते हैं एक Google Pay में, जैसे कि यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं दो बैंक अकाउंट ऐड है। तो दोस्तों इसमें Primary Account सेट करना पड़ता है। दोस्तों Primary Account वही होता है जिससे आपके पैसे जाएंगे, और अगर आपको Google Pay से कोई रिवॉर्ड मिलता है तो उसी बैंक अकाउंट में आपका रिवॉर्ड आ जाएगा। तो दोस्तों जो Primary Account होता है उसके नीचे यहाँ पे देख सकते हैं Primary Account करके लिखा होता है। और दोस्तों अगर आपको Primary Account चेंज करना है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे दो बैंक है, अगर आपको सेकंड बैंक है उसको Primary Account सेट करना है तो गाइस उसको भी आप Primary Account सेट कर सकते हैं। तो गाइस Primary Account की बात करें तो आप अगर उस पर क्लिक मारेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, और यहाँ पे कॉर्नर में आपको प्राइमरी करके लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि ये जो आपका बैंक अकाउंट है वो प्राइमरी सेट है। तो इस अगर आप दूसरे बैंक अकाउंट को प्राइमरी करना चाहते हैं, Primary Account सेट करना चाहते हैं, तो सिंपली आपको यहाँ पे और एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले क्यूआर कोड के ऊपर हम लोग को एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है set as a primary account, और यहाँ पे देख सकते हैं उसमें प्राइमरी लिखा हुआ नहीं आता, सिंपली आपको बस उस पर क्लिक कर देना है और आपका जो सेकंड अकाउंट है वो Primary Account सेट हो जाएगा। तो गाइस आपको याद रखना है जो भी अकाउंट आप प्राइमरी सेट करेंगे उसी अकाउंट से आपके जो भी ट्रांजेक्शन है वो होंगे, और जो भी आपको रिवॉर्ड्स वगैरह मिलेंगे वो उसी अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएंगे। I hope दोस्तों आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके मन में और भी कुछ क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और चैनल पे नहीं आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।